स्वागत है दोस्तों तो जश्पूर से एक बड़ी खबर सामने आई है जश्पूर हादसा नैशनल हाईवे में चक्का जाम करने वाले 30-35 अग्याद प्रदर्शंकारियों पर दर्ज हुआ पुलिस ने 30-35 अग्याद प्रदर्शंकारियों पर दर्ज लिया है पुलिस अधीकशक विजय अगरवाल ने बताया कि 16 अक्टूबर को प्थलगाव में हादसे के विरोध में अग्याद प्रदर्शंकारियों ने प्रदर्शं किया था जिनके खिलाफ अब कारवाई किया जाना है सभी अग्याद प्रदर्शंकारियों के खिलाफ धारा 147 और 341 के तहट कारवाई की गई है इस कारवाई से शहरवासियों में हरकंप मच गया है भारतिय दंड सहिता की धारा 147 के अनुसार जो कोई भी उब्दरव करने का दोशी होगा तो उसे किसी एक अवधी के लिए कारावास जिसे दो वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है या आर्थिक दंड या दोनों से दंडित किया जाएगा या एक जमानती, संगे अपराद है और किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणिय है या अपराद समझोता करने योग्य नहीं है बता दे कि जश्पुर जिले के पत्थल गाव में दुरगा विसरजन करने जा रहे ग्रामीनों को तेज रफ्तार कार ने कुचल दिया है इस हादसे में 14 ग्रामीन घायल हो गए थे एक व्यक्ति की मौत हुई थी कार से कुचलने वाले दो आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है ओडिसा से गांजा तसक्री कर दोनों आरोपी मध्यप्रदेश जा रहे थे